Ease of living, इसका मतलब है किसी की जिंदगी को आसान बनाना, बेहतर बनाना। लेकिन ये कैसे होगा? साल 2017 में प्रधानमंत्री मोदी ने सभी मंत्रियों से कहा था कि वो ईज ऑफ लिविंग के लिए काम करें। पीएम मोदी का विजन है कि हर मंत्री, नेता या सरकार अपनी जनता के लिए वो काम करे जिसमें लोगों की परेशानी कम हो सके, उनके जीवन में बदलाव आ सके। और इसी सोच के साथ ये मॉडल शुरू किया गया है, जिसका मकसद है गांवों को ऐसा बनाना जिससे गांव भी सुविधा और संपन्न से परिपूर्ण हो। गांवों की अर्थव्यवस्था बढ़ाने के लिए मोदी सरकार पिछले कई वर्षों से कार्य कर रही है और अब गांवों में ईज ऑफ लिविंग के प्रयास को, पूरे मॉडल को ही बदल कर रखने वाला प्रयास करने जा रही है। हम ये सब जानते हैं कि मोदी सरकार ग्रामीण भारत के जीवन स्तर को बेहतर बनाने के लिए मिशन मोड में काम कर रही है। पंचायती राज संस्थाओं के जरिए पीपल सेंट्रिक सर्विसेज को तेज गति से धरातल पर उतारने के लिए पंचायती राज मंत्रालय पूरे रोड मैप के साथ काम शुरू करने जा रहा है। ईज ऑफ लिविंग से संबंधित एक्सपीरियंस, अपॉर्चुनिटी और चैलेंजेस को लेकर डिटेल ब्रेनस्टॉर्मिंग के लिए देश में चार वर्कशॉप आयोजित किए जा रहे हैं। इसके लिए स्टेप में पहले स्टेप की अगर बात करें तो हैदराबाद में ease of living, enhancing service delivery at the ground roots panchayat सम्मेलन के नाम से 22 अक्टूबर को वर्कशॉप आयोजित होने जा रहा है, जिसमें राज्य सात शामिल होंगे। ये सात राज्य आंध्र प्रदेश, गुजरात, झारखंड, मध्य प्रदेश, मिजोरम, ओडिशा और तेलंगाना है। इस वर्कशॉप में agriculture, health, education, social welfare और पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन से रिलेटेड उनतीस सेक्टर को जनता से जुड़ी सेवाओं को अंतिम व्यक्ति तक पहुंचाने की रणनीति पर डिटेल से बात होगी। यानी कि गांव का पूरा मॉड्यूल एक वन टीयर शहर की सुविधाओं को कैसे लैस हो जाएगा इससे, वो इस पर महत्वपूर्ण तरीके से इसके बारे में जानकारी दी जाएगी। एक ऐसा मॉडल है जो गांव को बदल कर रख देगा। गांव अपने रूट से जुड़कर दुनिया के तमाम पैरामीटर से आगे बढ़ने लगेंगे। मोदी सरकार ईज ऑफ लिविंग को साकार करने के लिए इस वर्कशॉप से राज्यों की रणनीति, उनके द्वारा गांवों के लिए किए गए अच्छे कार्य और सुझावों को शेयर करते हुए कंपाइल रोड मैप तैयार करने जा रही है। और इन सबका उद्देश्य सिर्फ एक है, गांव में पीपल सेंट्रल प्लानिंग को समाज के अंतिम व्यक्ति तक पहुंचाना। और इस वर्कशॉप में National Institute of Rural Development and Panchayati Raj भी अपना डिटेल प्रेजेंटेशन देगा। इसमें स्टेटेड डेलीगेट्स को बताया जाएगा कि किस तरह से सर्विस की ज़्यादा से ज़्यादा पहुंच के लिए टेक्नोलॉजी की मदद ले सकें।